CRPF paramedical भर्ती 2020। नमस्कार दोस्तों, सीआरपीएफ टेर जो आपकी पैरामेडिकल भर्ती है उसमें कांस्टेबल के भी एडमिट कार्ड आना शुरू हो चुका है। बिल्कुल दोस्तों, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जैसा कि पहले ही बता दिया गया था कि 18 जनवरी से पैरामेडिकल में जो ट्रेड्समैन कांस्टेबल की जो वैकेंसी थी, जिसमें आपके कुक, सफाई वाला, वाटर कैरियर, वॉशरमैन और बार्बर, तो इन सभी के एडमिट कार्ड है वो आना शुरू हो चुका है। बिल्कुल दोस्तों, स्वीपर के एडमिट कार्ड आज आया है। यहाँ पर बात करें तो किसी कैंडिडेट के पास में यहाँ पर एडमिट कार्ड उनके पास में पहुंचा है, उसकी एक फोटो खींच के उसने हमारे पास में सेंड किए कि सर मेरा एडमिट कार्ड ऑफलाइन आ चुका है। तो बिल्कुल दोस्तों, एडमिट कार्ड आपका आना शुरू हो चुका है ऑफलाइन। ऑफलाइन एडमिट कार्ड आपका आना शुरू हो चुका है, लेकिन ऑनलाइन लिस्ट भी आपकी जारी होगी। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि सीआरपीएफ हो चाहे बीएसएफ बीएसएफ हो, ऑफलाइन आपका जो भी फॉर्म भरा जाएगा उसकी जो एडमिट कार्ड आने के बाद में उन सभी की एक लिस्ट यहाँ पर पैरामेडिकल की तरफ से सीआरपीएफ हो चाहे बीएसएफ उनके द्वारा जारी की जाती है, ताकि अभ्यर्थी उसमें अपना नाम चेक कर सके कि मेरा एडमिट कार्ड वहाँ पर इश्यू हो चुका है। क्योंकि कई बार क्या होता है दोस्तों, पोस्ट ऑफिस या पोस्टमैन की गलती के कारण आपका एडमिट कार्ड आपके घर पर समय पर नहीं पहुँच पाता है या आपके पास में भी नहीं पहुँच पाता। तो ऐसे में सीआरपीएफ भी आपकी ऑनलाइन की जो लिस्ट है वो भी जारी करेगी। लेकिन दोस्तों, जो ऑनलाइन लिस्ट पहले जारी की थी वो केवल एसआई और हेड कांस्टेबल के जो एग्जाम्स थे उन सभी की जारी हुई थी, लेकिन अभी तक कांस्टेबल की जो वैकेंसीज थी उनके लिए अभी तक एडमिट कार्ड जारी नहीं किया था, मतलब ऑनलाइन लिस्ट जारी नहीं हुई थी और नहीं उनका एडमिट कार्ड अभी किसी कैंडिडेट का आया था। लेकिन अब उनका एडमिट कार्ड है ऑफलाइन मोड के आधार पर आना शुरू हो चुका है। दोस्तों, इस वीडियो में उसी के बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे। वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित रहने वाला, आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। साथ में वीडियो को लाइक कर दे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो, सीआरपीएफ पैरामेडिकल भर्ती से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको सीआरपीएफ पैरामेडिकल में कांस्टेबल से रिलेटेड और ट्रेड से जो ट्रेड टेस्ट है उससे रिलेटेड अपडेट है वो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपने कौन सी ट्रेड से फॉर्म अप्लाई किया था। तो यहां पर सबसे पहले दोस्तों एडमिट कार्ड दिखा देता हूं जिस कैंडिडेट का जारी हुआ है और उनका पहले ही दिन यहां पर फिजिकल होने वाला, मतलब फिजिकल उनका 18 जनवरी को ही होगा। फिजिकल काफी लंबा चलेगा आपका, लेकिन जिस कैंडिडेट के एडमिट कार्ड, जिन कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आना शुरू हो चुके उनका एग्जाम है वो आपके पहले दिन ही होगा जिस दिन आपका यहां पर फिजिकल स्टार्ट होगा। अब मैं एडमिट कार्ड एक बार आपको दिखा देता हूं। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो एक कैंडिडेट है जिसका एडमिट कार्ड उन्होंने फोटो खींच के हमारे पास में भेजी है और किस चीज का एडमिट कार्ड मैं बता देता हूं। कांस्टेबल सफाई कर्मचारी का ये एडमिट कार्ड है। बिल्कुल दोस्तों एडमिट कार्ड आना शुरू हो चुके हैं ऑफलाइन और बोर्ड टेस्ट में इनका फिजिकल यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि कई सेंटरों में बोर्ड टेस्ट और बोर्ड सेकंड भी यहाँ पर रखा जाता है। तो इनका यहाँ पर फिजिकल का एडमिट कार्ड आ चुका है।
और रिपोर्टिंग टाइम आप देख लीजिएगा एक बार, 18 जनवरी को इनको रिपोर्टिंग करनी है, वो साढ़े पाँच बजे सेंटर में इनको रिपोर्टिंग करनी होगी। तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर जिनका फिजिकल 18 जनवरी से शुरू होगा उन सभी के एडमिट कार्ड आना शुरू हो चुका है। अगर आपका एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आया है तो आ जाएगा दोस्तों, अगले सप्ताह में लगभग सभी कैंडिडेटों के एडमिट कार्ड इश्यू कर दिए जाएंगे ऑफलाइन CRPF पैरामेडिकल की तरफ से। बिल्कुल दोस्तों, लेकिन ऑनलाइन लिस्ट की बात आती है कि आखिर ऑनलाइन लिस्ट कब तक जारी होगी, तो दोस्तों ऑनलाइन आपकी लिस्ट भी यहाँ पे जारी की जाएगी। पहले भी लिस्ट यहाँ पे जारी हुई थी आपके जो एसआई और हेड कांस्टेबल का जिनका एग्जाम था, लेबोरेटरी वाले, स्टाफ नर्स वाले जो कैंडिडेट थे, उन सभी की लिस्ट 14 तारीख को जिनका फिजिकल शुरू हुआ था 14 दिसंबर को, उनकी लिस्ट अपलोड कर दी गई थी। लेकिन अभी तक जो आपके कांस्टेबल रैंक की जो वैकेंसीज है, जिसमें आपके वाटर कैरियर, कुक, सफाई वाला, इन सभी के एडमिट कार्ड भी अभी तक ऑफलाइन नहीं आए थे। अब आना शुरू हो चुके हैं क्योंकि फिजिकल भी उनका 18 जनवरी से शुरू होगा और नेक्स्ट मतलब अगले सप्ते में लगभग सभी कैंडिडेटों के पास में ऑफलाइन मोड के आधार पर एडमिट कार्ड उनका पहुंचना शुरू हो जाएगा। अब बात आती है दोस्तों, आप, आप अपने पोस्ट ऑफिस से एक बार जरूर संपर्क कर लीजिएगा कि मेरा कोई एडमिट कार्ड है वो आने वाला है, ताकि जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आए पोस्टमैन आपको बता दे कि आपका एडमिट कार्ड आ चुका है, आपका यहाँ पर आपकी पोस्ट आ चुकी है। लेकिन बात आती है दोस्तों ऑनलाइन लिस्ट की। ऑनलाइन लिस्ट क्योंकि आपका जो फिजिकल होगा दोस्तों वो 18 जनवरी से होगा, तो 18 जनवरी से फिजिकल आपका शुरू होगा। तो सभी कैंडिडेटों की, चाहे जिनका एग्जाम यहाँ पर फरवरी में क्यों ना हो फिजिकल, उनके भी यहाँ पर लिस्ट आएगी, वो सभी कैंडिडेटों की एक साथ ही आएगी। तो लिस्ट कब तक आएगी तो मैं बता देता हूँ, या तो आपके 16 तारीख को या फिर 17 तारीख को आपकी ऑनलाइन लिस्ट भी सीआरपीएफ के द्वारा ऑफिशियली साइट पे डाल दी जाएगी। बिल्कुल दोस्तों, जैसे ही लिस्ट आएगी मैं फिर से आपके सामने वीडियो लेके आऊंगा, पूरी डिटेल से बताऊंगा कैसे आप लिस्ट में अपना नाम चेक कर पाओगे, क्योंकि कुछ कैंडिडेटों के घर पे नहीं पहुंच पाएंगे तो वो उस लिस्ट में से उस पेज का स्क्रीनशॉट लेके भी उसका प्रिंट निकलवा के भी फिजिकल सेंटर जा सकते हैं और फिजिकल दे सकते हैं, क्योंकि उसमें सारी चीजें आपको मेंशन मिलेगी। आपके रोल नंबर, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपके फादर्स का नाम और आपका डेट ऑफ वेन्यू, किस किस तारीख को आपका फिजिकल है और कौन से सेंटर में आपका फिजिकल होगा, ये सारी चीज़ें आपके उस लिस्ट में भी आपको दी हुई मिलने वाली है। अब बहुत सारे दोस्त कमेंट करते रहते हैं कि सर दिसंबर में पहले बताया था कि दिसंबर में यहाँ पर रिटर्न होगा, लेकिन रिटर्न तो नहीं हुआ। मैं दोस्तों बता देता हूं, यहाँ पर आपका सबसे पहले फिजिकल ही होगा। बिल्कुल दोस्तों फिजिकल होगा और फिजिकल काफ़ी ज़्यादा ईजी है। 10 मिनट का आपको समय दिया जाएगा 1600 मीटर रनिंग करने में। लगभग सभी कैंडिडेट क्वालिफाई कर लेंगे आराम से फिजिकल। फिजिकल के बाद में ही आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, मतलब आपका डीवी होगा और डीवी में ही आपके डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे। उसमें यहाँ पर कांस्टेबल रैंक की जितनी भी वैकेंसी है उनके लिए आपको डॉक्यूमेंट तैयार करना होगा। 10वीं की मार्कशीट, उसके साथ ही डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिसे मूल निवास प्रमाण पत्र कहते हैं, वो आपके पास में होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट जनरल को छोड़ने के बाद में सभी जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, इन सभी के पास में कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जारी, मतलब जो आपके पास में सर्टिफिकेट होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जारी सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों हम कि जो आपका फिजिकल होगा उसमें सबसे पहले किस किस प्रोसेस से आपको गुजरना होगा। तो यहाँ पर जो मिनिमम आपका हाइट का क्राइटेरिया है, कुछ पोस्टों को छोड़ने के बाद में आपकी 170 हाइट होनी चाहिए। उसके साथ ही जो हाइट में छूट मिलेगी एसटी कैंडिडेट और जितने भी हिल एरिया वाले कैंडिडेट है उन सभी को हाइट में छूट मिलेगी। साथ ही दोस्तों आपके चेस्ट होगा, चेस्ट के बाद में ही आपको फिजिकल में क्वालिफाई माना जाएगा और उसके बाद में आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन होगा। अब कई अभ्यर्थी लगातार कमेंट करते रहते हैं कि सर सीआरपीएफ में क्या लॉन्ग जंप भी होगा और हाई जंप भी होगा क्या? बिल्कुल दोस्तों, लॉन्ग जंप और हाई जंप दोनों आपके नहीं होने वाले, केवल फिजिकल में आपके रनिंग ही होगी और रनिंग के बाद में आपका हाइट, वेट और चेस्ट, बस इतनी चीजें होगी। उसके बाद में आपके उसी दिन आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और डॉक्यूमेंटेशन में जो कैंडिडेट क्वालिफाई होगा उन सभी कैंडिडेटों का ट्रेड टेस्ट करवाया जाएगा। अब बात आती है दोस्तों, क्या सभी का ट्रेड टेस्ट एक साथ करवाया जाएगा? अलग अलग ट्रेडों का ही टेस्ट आपका करवाया जाएगा। मतलब स्वीपर वाले कैंडिडेट है उनका अलग सेंटर में होगा, वाटर कैरियर वालों का अलग सेंटर में होगा। यहाँ पर आपके अलग अलग तारीखों सारा फिजिकल प्रोसेस होने वाली है। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो और आगे आने वाली सीआरपीएफ पैरामेडिकल भर्ती 2020 से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।